तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बात करेंगे PFMS के बारे में। एक नया जो अपडेट है यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, नया अपडेट है। नया अपडेट जो है ये है क्या और आप पेमेंट जो है अपनी कहाँ से चेक कर सकते हो और आपका जो ओटीपी है वो आपको कैसे आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, इसके रिगार्डिंग पूरी डिटेल्स, पूरे डाउट्स आपके मन में जो भी होंगे वो क्लियर करेंगे। और साथ में जो है आपका स्टेट्स अभी जो भी है, चाहे डिस्ट्रिक्ट पे, district force, board force, nodal officer या आपका जो है NSP टू PFMS पे है, आपको पेमेंट जो है कब आएगी, कैसे आएगी, कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है कमेंट कर रहे थे भाई हमारी जो है अभी तक पेमेंट नहीं आई है, हमें जो है हमारा स्टेटस nsp का जो है nsp टू PFMS पे है या हमारा जो स्टेट्स है nsp में वो है डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर या डिस्ट्रिक्ट फोर्स नोडल ऑफिसर या बोर्ड फोर्स नोडल ऑफिसर, ऐसा कुछ आ रहा है। तो आप लोगों को पैनिक नहीं होना है। तो यहाँ पे आपको सारे डाउट्स आपके जो भी है इसके रिगार्डिंग वो आज क्लियर करेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ऐसे स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट्स पाने के लिए। तो फ्रेंड्स चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले बात करेंगे PFMS की अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे हम आ गए PFMS की ऑफिशियल साइट पे। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, यहाँ पे know your payment, track NSP payment, ठीक है। हम यहाँ पे नो your payments पे क्लिक कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते थे फ्रेंड्स, यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर और यहाँ पे अकाउंट नंबर, यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड और यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन आ रहा था, ठीक है। इससे क्या होता था, आपकी पेमेंट जो है चेक होती थी यहाँ पे nsp की पेमेंट। तो सबसे पहले आपका ये डाउट यहाँ पे क्लियर करूं, ये जो है PFMS public financial management system, ठीक है, तो ये ओनली जो है nsp की पेमेंट के लिए ही नहीं है। ऐसे ही जैसे nsp है, ऐसे ही बहुत सारे जो डिपार्टमेंट्स है, बहुत सारे स्कीम्स है, उनकी पेमेंट भी जो है PFMS के थ्रू जो है भेज दी जाती है, ठीक है। नो your payments पे क्या होता था, सारे चाहे आपका nsp हो या और कोई स्कीम, यहाँ पे सारी जो है सारी पेमेंट यहाँ पे चेक होती थी। बट इन्होंने यहाँ पे अपडेट किया ओटीपी वाला। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको सेकंड वाला जो ऑप्शन होता है, यहाँ पे देख सकते हो ट्रैक nsp payment, ये खास जो है nsp के लिए बनाया हुआ है, जो सेकंड वाला ऑप्शन। अब यहाँ पे इन्होंने ऐड किया हुआ है ओटीपी, तो वो उन लोगों के लिए है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें ट्रैक nsp पे एक बार क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे ट्रैक nsp पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अकाउंट, आपको यहाँ पे बैंक नेम एंटर करना है, उसके बाद अकाउंट नंबर, उसके बाद या तो आप अकाउंट नंबर या एप्लीकेशन आईडी, दोनों में से कोई एक जो है आप यहाँ पे एंटर कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप जो है कैप्चा फिल कर लीजिए, यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपकी पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी, आपकी स्कॉलरशिप जो भी अमाउंट्स होंगे यहाँ पे देख सकते हो, आपकी पूरी जो डिटेल्स है यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो आप ट्रैक nsp पे क्लिक कर लीजिए, ठीक है।
फ्रेंड्स ये तो रही बात PFMS
के बारे में। अब यहाँ पे बात करेंगे जिनका अभी जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, ठीक है, यानी कि जिनका डिस्ट्रिक्ट स्टेट फोर्स ऐसा कुछ आ रहा है उनके लिए ये अपडेट है। यानी कि इसके बाद जो और भी स्टेप्स होते हैं जैसे डिस्ट्रिक्ट स्टेट मिनिस्ट्री बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, वो होने के बाद जो है आपकी पेमेंट आ जाएगी। तो एक डिटेल सा वीडियो आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे वीडियो लंबा हो जाएगा। तो आपको बता दूं आपको जो है कम से कम जो है 20 से एक मंथ का वेट करना होगा। तो जिनका NSP टू PFS पे हो चुका है अभी तक पेमेंट नहीं आई, वो जो है 2 से 5 दिन का वेट कर लीजिए, उनकी पेमेंट भी आ जाएगी। वो जाके ट्रैक nsp पे क्लिक कर लीजिए, वहाँ पे चेक कर लीजिए। अगर उनको वहाँ पे जो है ऑप्शन नहीं आ रहा या वहाँ पे नो रिकॉर्ड फाउंड आ रहा है, वो जाके जो है 1 से 2 दिन का वेट कर लीजिए और हमें यहाँ पे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया, इन्फॉर्मेटिव लगा, वीडियो को लाइक जरूर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। हमारे चैनल पर नए हो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.